हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ paratha recipe mix veg paratha. इसे हम गेहूँ के आटे के साथ बनाएंगे जो बहुत ज़्यादा हेल्दी है, टेस्टी है। तो चलिए इस टेस्टी हेल्दी गेहूँ के आटे के साथ मिक्स वेज मिला के paratha recipe बनाना सीख लेते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे दो कप गेहूँ के आटे, उसके साथ हम मिलाएंगे आधा कप मैदा। आप सिर्फ गेहूँ के आटे से इसे बना सकते हैं। इसके साथ हम ऐड करेंगे वन टीस्पून सॉल्ट, साथ में डाल देंगे वन टीस्पून जीरा और इसके साथ हम डालेंगे वन टीस्पून अजवाइन। तो यहाँ पे सारी चीज़ डालने के बाद टू टीस्पून ऑयल डाल देंगे। इसकी जगह आप घी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसकी हम डो बनाएंगे। तो यहाँ पे बस थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसकी एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। तो एक बार में ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और इस तरीके से गूंद के इसकी एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करें। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमें इसे गूंदना है ताकि जो आपके paratha है वो बहुत ही सॉफ्ट बने। तो इस तरीके से अच्छे से गूंदने के बाद इसे हम साइड में रखेंगे और जो paratha है ना उसमें mixed vegetable की एक स्टफिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डो जो है ना वो अच्छे से हमने गूंद ली है, इसे हम साइड में रखेंगे। vegetables में जो भी vegetables आपको पसंद है, जो आपके पास अवेलेबल है, जो आप खाने में पसंद करते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बाउल में डाल दूँगी एक कप कैरेट जो मैंने बहुत ही बारीक काट ली है, इसे मैंने ग्रेट कर ली है, आप देख सकते हैं। इसके साथ मैं एक कप डाल दूंगी कैबेज यानी पत्ता गोभी। इसके साथ ऐड करेंगे हाफ कप paneer और इसके साथ हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की बॉयल पोटैटो। इसके साथ ऐड करेंगे चार पांच ग्रीन चिली जो मैंने ऐसे ग्रेट कर ली है और इसके साथ डालेंगे टू टीस्पून धनिया पत्ता। इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून सॉल्ट और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे वन टीस्पून जीरा पाउडर, उसके साथ one teaspoon red chilli powder, आप चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं। साथ में वन टीस्पून हम यहाँ पे डाल देंगे आमचूर पाउडर और अच्छे से मिक्स करेंगे। आमचूर पाउडर अगर आपके पास है तो आप ऐड करें, वरना चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, वरना आप इसे स्किप करें। आमचूर पाउडर में इसे खट्टा सा बनाएगी जो paratha में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो इसे डालने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे से मिक्स कर दें। और यहाँ पे कोई भी और vegetables आपके मनपसंद है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं, या जो आपके पास अवेलेबल है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अच्छे से स्टफिंग हमने बना ली है। अब यहाँ पे जो डो हमने पहले से गूंद के रखे थे उसे हम और एक बार अच्छे से गूंद लेंगे। डो जितनी अच्छे से आप गूंदेंगे ना paratha उतनी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डो है ना वो अच्छे से हमने गूंदा है, जिसकी वजह से जो डो है ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से सॉफ्ट डो आपको बना लेना है। अब इसमें से हम लोइया बनाएंगे और उसके बाद paratha की शेप देंगे। इसके साइज अपने हिसाब से छोटा या बड़ा आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें लोइया बनानी है और उसे हमें बेलना है। पहले जैसे roti बनाते हैं ना उसी टाइप से हम बेलेंगे, बेलने के लिए आटा या मैदे का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको roti की जैसा ही बेलना है, जिस तरीके से roti बेलते हैं, बहुत ज़्यादा मोटी बेलना नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है, बिल्कुल जैसे roti बनाते हैं उसी टाइप से हम बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें बना ली है। तो बस यहाँ पे हम स्क्वायर paratha बनाएंगे। इसके लिए roti बेलने के बाद जो स्टफिंग है इसकी मिडिल में इस तरीके से हम रखेंगे। ऐसे रखने के बाद इसकी एक साइड लेना है और फिर स्टफिंग के ऊपर रखनी है। एक साइड इस तरीके से लेना है और स्टफिंग के ऊपर रखना है, आप देख सकते हैं। इसके बाद दूसरी साइड को लेके ऐसे रखना है और नीचे से इसके ऊपर इस तरीके से डालना है और ऊपर से लेके फिर नीचे। इसी तरीके से जितना भी paratha है वो सेम टाइप से हम स्क्वायर बनाएंगे। इस तरीके से स्टफिंग डाल के फिर हम इसे बेलेंगे। बेलने के लिए फिर से हम थोड़ा सा मैदा का इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से डाल के हल्के हाथों से हमें बेलना है। जो स्टफिंग है ना, ऐसे डालने से हर एक साइड में चली जाती है paratha की, जिसमें paratha खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा करके घुमा के इसे बेलें इसे। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से जितनी भी paratha हमें बेलना है, बेलने के बाद हम सेकेंगे। सेकने के लिए यहाँ पे हमने पैन में कुछ भी यूज़ नहीं किया है, वैसे ही हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और उसके बाद आप चाहे तो बटर, ऑयल, घी जो भी आपको पसंद है वो आप डाल के इसे फ्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहे तो यहाँ पे इसे ऐसे ही खा सकते हैं बिना ऑयल, बटर, घी कुछ भी यूज़ करके। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको दोनों साइड अच्छे से सेकना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट फूल रही है और इसकी जो टेस्ट है ना वो बहुत बढ़िया आती है, अंदर कच्चा बिल्कुल नहीं रहता है। और यहाँ पे हम बटर का इस्तेमाल करेंगे और बटर से हम इसे फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो ऑयल का इस्तेमाल या घी का कर सकते हैं, बटर में ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो दोनों साइड पलटते हुए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से आपको बना लेना है हर एक paratha जो बहुत मज़े के बनते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। बच्चे के टिफ़िन बॉक्स में आप इसे डाल सकते हैं या मॉर्निंग में आप इसे बना के एंजॉय कर सकते हैं और रात के डिनर में भी इस paratha को बना के आप एंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरीके से उलट पलट करके आपको फ्राई कर लेना है दोनों साइड अच्छे से। और ये देखिए बढ़िया सी paratha बनके तैयार है। आप paratha को पैन में डालना है, जैसे एक साइड हल्का सा सेक जाएगी उसके बाद तुरंत पलटना है और फिर दूसरी साइड को अच्छे से सेक लेना है और फिर पलटना है। जैसे ही आप पलटेंगे तो आप देखेंगे कितनी बढ़िया paratha आपकी फूल के रेडी हो जाएगी। तो बस उसके बाद आप बटर, घी, ऑयल जो भी आपको अच्छी लगे उसमें डाल के आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से आपको paratha बना लेना है और इसे एंजॉय करना है। इस paratha recipe को आप चाहे तो कोई भी सॉस या कोई भी चटनी या हरी चटनी, टोमेटो केचप किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया paratha बनके रेडी है और इसकी अंदर जो सब्जी है वो हर एक साइड में बहुत अच्छे से जा चुके हैं, आप देख सकते हैं। और इसमें paratha बहुत अच्छी लगती है। स्क्वायर शेप veg paratha recipe को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए।
सबको ये बहुत पसंद आएगी। तो बस आज की रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। इजी रेसिपी देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।